पेट ki saari Bimariyo का इलाज एक ऐसी चीज़ है जो आपके पेट का दर्द, पेट की कब्जियत, भूख न लगना, ऐसी हर तरह की पेट की सारी बीमारी का इलाज करेगा। वो एक ऐसी कौन सी चीज़ है वो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ। पेट में गैस होना, भूख न लगना, पेट में सूजन वाली फीलिंग आना, एज if आपका पेट बहुत सूज रहा हो, ये इन सारी चीज़ों में काम करता है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें लेना है गोंद, खाने वाला गोंद, जो हम जनरली सर्दियों में यूज़ किया करते हैं, वो वाला गोंद हमें लेना है। और ये आपको मसालों की दुकान में ईज़िली मिल जाएगा। अभी हमें आधी चम्मच लेना है, इससे ज़्यादा नहीं लेना। एक सिंगल आदमी के लिए आधी चम्मच काफ़ी होता है। और उसे हम नॉर्मली किसी एक मग या ग्लास में डाल देंगे और उस मग को पूरा पानी से भर देंगे। पूरा पानी से इसलिए भरना है क्योंकि वो जो आधी चम्मच गोंद हमने ली है वो फूल करके चार से पाँच चम्मच हो जाएगा। इसे हम जनरली रात को सोने से पहले भिगो देते हैं ताकि रात भर में ये भीग करके पूरा फूल करके बड़े बड़े हो जाए, मोटे मोटे हो जाए अगले दिन सुबह तक। अब इस गोंद कतीरा में हमें चीनी मिक्स करना है, शुगर, या फिर आप चाहें तो चीनी के बदले गुलाब वाला शरबत, जो मीठा शरबत होता है जैसे रूह अफ़ज़ा हो गया, वो भी डाल सकते हैं। फिर उसे हल्के हाथ से एक दो बार मिक्स करना है, ज़्यादा मिक्स नहीं करना, नहीं तो फिर जो फूले हुए गोंद की क्रिस्टल है वो ख़त्म हो जाती है। अब आप चाहें तो इसमें ठंडा पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन प्रिफरली आप ठंडा दूध डालिए, बिकॉज़ दूध डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। वो दूध कैसा हो, वो दूध गर्म किया हुआ और फिर ठंडा किया हुआ दूध हो, मतलब गर्म करके ठंडा कर किया हुआ दूध हो। और अगर उस दूध को फ्रिज में ठंडा किया गया तो फिर तो और भी अच्छा है, फ्रिज का ठंडा दूध मतलब और भी अच्छा लगेगा। अब ये जो क्वांटिटी मैंने तैयार की है ये बड़े के लिए है, ये एडल्ट के लिए है, मतलब एक बड़ा आदमी, एक एडल्ट आदमी इतनी क्वांटिटी को पी सकता है। बट अगर आपको किसी बच्चे को देना है ये सेम चीज़ तो आपको इसकी आधी क्वांटिटी देनी पड़ेगी। मतलब नॉर्मली लाइक बारह साल से छोटा बच्चा है आप उसको दे रहे हैं, या बारह साल के अराउंड का बच्चा है आप उसको दे रहे हैं, तो आप ये पूरा नहीं दे सकते उसे, आप आपको इसकी आधी क्वांटिटी देनी होगी। गर्मी के मौसम में या फिर आजकल जैसे लू चल रही है, गर्मी गर्म हवा चलती है, तो इसमें भी हमारे पेट में बहुत फ़ायदा करता है, हमारे बॉडी को अंदर से पूरा ठंडा रखता है। पेट में अगर आपको अल्सर जैसा फील हो रहा है, आपको बिल्कुल भी रिलीफ नहीं आ रहा है, तो आप इसको एक बार ज़रूर अपनाएं। ये हम लोग अपने घर में भी लेते हैं, तो मैंने सोचा ये मैं आपके साथ भी शेयर करूं, क्योंकि इससे हम सभी को बहुत बेनिफिट होता है। हमारे घर के जो बुज़ुर्ग हैं, जैसे हम बच्चे हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे दादा दादी हैं, सबको बहुत बेनिफिट होता है। तो इसलिए मैंने सोचा मैं आपके साथ भी शेयर करूं, सो दैट आपके फैमिली में भी हर एक को इसका फ़ायदा हो सके। अब इसे लेने का तरीका क्या है, प्रीफरेबली इसे सुबह सुबह खाली पेट अगर आप लेते हैं तो बहुत अच्छा है, मतलब जस्ट सो के उठ के लेने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मली आप जब सुबह फ्रेश हो जाए, रेडी हो जाए, तैयार हो जाए, तो ब्रेकफास्ट से पहले आप इसे ले लें।
इसे आप दोपहर तक भी ले सकते हैं, बट एक बात आप ध्यान रखना कि दिन के दो बजे के बाद इसे ना लें, मतलब दोपहर में जो दो बजते हैं उससे पहले पहले तक ले लें। ये सर्दियों के मौसम में भी फ़ायदा करता है। कई बार क्या आता है होता है सर्दियों के मौसम में धूप ज़्यादा ना निकलने की वजह से हमारी बॉडी के एनर्जी लेवल कम हो जाता है और बहुतों को चक्कर आने के भी इशू होते हैं। तब आप अगर इसे लेते हैं तो आपकी बॉडी की एनर्जी मेंटेन रहती है। बट हाँ, ये आयुर्वेदिक नुस्खा है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन इसे आपको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी नहीं लेना, क्योंकि किसी भी चीज़ की अति अच्छी नहीं होती। इनिशियली आप एक दो दिन लीजिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप तीन से चार दिन लीजिए, फिर आप उसे पूरा एक सप्ताह सात से आठ दिन के लिए छोड़ दीजिए। फिर अगर आपको ज़रूरत पड़े उसकी तो फिर से दो तीन दिन लीजिए, उससे ज़्यादा नहीं। फिर आप अराउंड एक सप्ताह दस दिन से छोड़ दीजिए, फिर आपको लगे कि हाँ आपको फिर से ज़रूरत है तो फिर से लीजिए। बट बहुत ज़्यादा डेली बेसिस पे इसे ना लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही कारगर पावरफुल उपाय है, ज़्यादा लेना भी ठीक नहीं है। बट हाँ, बिल्कुल नहीं लेना भी बेवकूफ़ी है। इसे आप लें क्योंकि ये फ़ायदा करता है, हम खुद लेते हैं, हमारी फैमिली में हर कोई इसे लेता है। अगर किसी को लू लग जाती है तो उसे फ़ौरन ये चीज़ दे दीजिए, देखना तुरंत क्विक रिलीफ मिल जाएगा। और हाँ, इस गोंद की आप नमकीन वाली रेसिपी बना सकते हैं, उसकी रेसिपी मैं आपको अलग से बताऊंगी, बहुत स्वादिष्ट होता है वो, हमारे घर में हमारी मम्मी बनाती हैं, वो मैं आपको अलग से नेक्स्ट वीडियो में या फिर किसी अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगी।